आर्थिक रूप से परिसानी जहल रहे लोगों के लिए लॉकडाउन चार में रहत का संदेज दिया तो पटना के सबसे बड़े चांदनी चोक बाजार को गुलजार होने में देर नहीं लगी अलक्तौनिक उपकरनों के इस मार्केट में पर्शासन के द्वारा तैमानकों का भर्शक पालन करने का भरोसा कारेबारियों ने दिया नमस्कार मेहोशिव आप लोग देख रहे हैं SDF News जैसा कि आज हम लोग चांदनी चोक मार्केट में आ चुके हैं जहां कि इलेक्ट्रिकर्स के बहुत सारी दुकाने हैं तो सरकार के आदेश के द्वारा इनकत सबका पालन किया जा रहा है और यहां पर बहुत सारी दुकानों को खोल दिया गया है तो आएए चलिए दुकानों में पता कर देए कि यहां पर नियम के अंशार काम हो रहा है या नहीं सैनिटाइजर है हमारे पास सैनिटाइजर है पिर मास्क भी हमारे पास अगर कोई कस्टमर बिना मास्क के आता है तो उसको मास्क अभेलेबल करा देते हैं हम जितनी विवस्ता हो सकती हैं हम से उतनी के इन कर रहे हैं कस्टमर को एक बार को एक बार एंटर्टेम कर रहे हैं अच्छी बात कर कार दो कम से कम थोड़ा सा तो निदाय दी है कि हम लोग कुछ काम कर सेके कुछ अपना वानी कर सेके हुआर इस्टाफ और हमारे लिए बहुं अच्छी बात ऑश ही और जहां तैक नियमों की बात है हम लोग साफ कुछ एक एक चीज का बिलकुल पञाल वहां पर आप देख सकते हैं ह बीना मास्क को आम अंदर नहीं आने देते हैं हाँ अभी तो हम लोगा दो मेने का काफी ज्यादा नुकसान हो गया सीजन का इटम है लेकिन सरकार ने हम लोग के तो तुरब से थोड़ा रहात दिया है और आपको वीक में तीन दुकान खुल रही है अभी और इवेंट प्रोस बिहार के विविन जीलो तक एलक्तोनिक उपकरनों को मुहाय कराने वाला या मार्केट आज अपने गुनपता के लिए वुक्ताओं की पहली पसंद के रूप में उबरा है। कमी नहीं आई है। लेकिन इस बात से इंकार नहीं किया जा सकता कि लोगों के मन में कुरोना संक्रमन का खौप कम हो सका है। लोगों से अपील है कि साब्धानी बरत्तेवी समय काम काज करे और कुरोना से लड़े। दावा दे रहें। कैमरा परसन सूरज के साथ एस्पिशिव। करेज दे रहें। करेजिए रहें। करेजिए